नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असामलेकुम नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के किचन हैक्स के साथ मैं हूँ नादिया आइसबर्ग लेटिस जिसका फ्लेवर और क्रंच बर्गर्स और सैलिट के मज़े को डबल कर देता है अगर आप भी आइसबर्ग लेटिस बर्गर्स और सैलिट में इस्तमाल करने के लिए घर में फ्रिज में लाकर स्टोर करते हैं ताकि डेली इस्तमाल किया जा सके तो डेफिनिटली फ्रिज में रखने की वरह से इसका क्रंच फ्रेश नहीं रहता तो सिंपली इस्तमाल से पहले आइसबर्ग लेटिस की फ्रेशनेस और क्रंच को रिवाइब करने के लिए कुछ देर के लिए पानी में सोक करके रख दें समर्ज में आप आइसबर्ग लेटिस को पानी में सोक करने के बाद फ्रिज में रखें और तक्रीबान आदे से एक घंटे के बाद इस्तमाल करें और बर्गर्ज और सेलिड में क्रंच को इंजॉय करें तो ये तो था आज का सिंपल और जबर्दस किचन हैक तिल एक्स टाइम अलाहनी के बाइब ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए